दोस्तों, आज मार्केट में बहुत बड़ा मूवमेंट देखने को नहीं मिला। जिस मूवमेंट का वेट करते हैं कि एक्सपायरी का दिन है, बहुत बड़ा मूव देखने को मिलेगा। एक छोटा सा ऑप्शन दस रुपए का, दो रुपए का बड़ा मूवमेंट दिखा सकता है। आज ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। होल डे आप देखेंगे तो मार्केट एक रेंज में ही था, कहीं कहीं थोड़ा सा इसने डीप लिया, बाइंग और सेलिंग का मौका दिया था। तो आज इस वीडियो में बात करेंगे क्या आज का जो दिन था वो ऑप्शन बाय के लिए परफेक्ट था या नहीं था, या कहाँ पे आपको ट्रेड लेना था, कहाँ पे अवॉइड करना था। इसके अलावा नेक्स्ट डे कैसा रहने वाला है, कल छुट्टी का दिन है तो दोस्तों एनालिसिस करेंगे फ्राइडे के लिए। फ्राइडे को निफ्टी, बैंक निफ्टी और sensex में किस तरीके का मूवमेंट देखने को मिल सकता है डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा। सबसे पहले बात करना चाहूंगी यहाँ पे निफ्टी के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं निफ्टी का आवरली टाइम फ्रेम का चार्ट है और निफ्टी आज होल डे आपको बोलना चाहूंगी बहुत बड़ा मूव नहीं दिखाया, बिल्कुल ये एक रेंज में था। यहाँ पे थोड़ा सा आप देखोगे ना, यहाँ पे देखो थोड़ा सा आपको ले चलते हैं स्मॉल टाइम फ्रेम पे। यहाँ पे देखिए हमने आज अपडेट कर दिया था, यहाँ पे ये रेजिस्टेंस है और ये सपोर्ट है। कोई बड़ा मूव कब आएगा, या तो इस लेवल के नीचे आता या फिर इसके ऊपर जाता। ये आपका क्या था, बिल्कुल picture perfect no trading zone. आप देख सकते हैं काफी देर तक मार्केट इसी रेंज में कंसोलिडेट करता रहा। बाद में इसने यहाँ पे एक मौका दिया बाइंग का, यहाँ देख सकते हैं रेजिस्टेंस ब्रेकआउट पे, बस दोस्तों छोटा सा यहाँ पे ट्रेड था। तो यदि आप इंडेक्स में ट्रेड करते हैं, खास करके ऑप्शन बाइंग करते हैं, तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ देखो दोस्तों, देखो इस सिचुएशन में आपको बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे आपके प्रीमियम के डिके होने के चांसेस मैक्सिमम होते हैं। ठीक है, तो जब आप इंडेक्स में ट्रेड करते हो तो वहां पे एक चीज का ध्यान रखना अच्छे से, जब आपको मोमेंट मिले, जब आपको कंफर्मेशन मिले तभी ट्रेड लेना है, अदरवाइज बिल्कुल अवॉइड करना है। कोई जरूरी नहीं है कि आप इंडेक्स के अंदर ही ट्रेड करो, आपको स्टॉक भी मौका देता है। जब आप स्टॉक को एनालिसिस करोगे तो बहुत सारे स्टॉक में मूवमेंट देखने को मिलता है, आप वहां पे ट्रेड बना सकते हो। ऐसी कोई जरूरत नहीं है कि आप इंडेक्स में ही ट्रेड करो, बिना मतलब का वहां पे नुकसान करो। ठीक है, तो बस आज निफ्टी ने दोस्तों यहीं पे मौका दिया था बाइंग का, यहाँ पे आप देख सकते हैं रेजिस्टेंस ब्रेकआउट पे। ठीक है, वो भी बहुत बड़ा मूव नहीं था, छोटा सा ही मूव था। अब यहाँ पे बात करना चाहेंगे नेक्स्ट डे के लिए, नेक्स्ट डे ये किस तरीके का मूवमेंट दिखा सकता है, तो यहाँ पे चलेंगे थोड़ा सा आवरली टाइम फ्रेम पे और देखिए जो निफ्टी आपका दोस्तों यहाँ पे क्या किया, रेजिस्टेंस ब्रेकआउट दिखाया है। तो यदि ये क्या करे फ्राइडे को कंटिन्यू 22,750 से 22,700 इसके ऊपर रहता है तो आप कह सकते हैं ये बुलिश जोन में है। इसके अलावा आपको क्या देखना होगा यहाँ पे एमएससीडी को, यदि फ्लैट ओपन होता है बाईस हजार सात सौ पचास के आसपास में ओपन होता है और साथ में एमएससीडी अपसाइड डायरेक्शन में क्रॉस कर जाता है तो यहाँ पे कंफर्मेशन आई कि मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है, फिर आप यहाँ पे बाय साइड का ट्रेड बना सकते हैं। ठीक है, सेकेंड थिंग, यहाँ पे कोई सेलिंग पैटर्न जब तक न बने, ये वीक कब होगा, यदि बाईस हजार सात सौ के नीचे जाता है, यहाँ देखिएगा ये इसके नीचे, ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे ये बेस हो सकता है इसके नीचे, ओके। तो पहले मार्केट ओपन होने देना है, मार्केट क्या कह रहा है, क्या कर रहा है, क्या ये कंटिन्यू बाईस सेवन फिफ्टी के ऊपर सस्टेन कर रहा है या नहीं कर रहा है। सस्टेन करेगा तो अच्छा बाइंग अपॉर्चुनिटी देखने को मिलेगा, और नहीं करेगा तो फिर दोस्तों कोई सेलिंग पैटर्न फॉर्म करे किसी भी टाइम फ्रेम पे, आवरली पे हो या फोरेस्ट पे हो, तो आपको वहां पे सेल में ट्रेड बनाना है, बिना कंफर्मेशन का कुछ भी नहीं करना। आप देखोगे यहाँ पे तो अभी भी जो लॉन्गर टाइम फ्रेम है उसके अकॉर्डिंग ये बुलिश ट्रेंड में ही है। यहाँ पे देखिएगा फोरेस्ट पे भी कोई सेलिंग पैटर्न फॉर्म नहीं किया है, और डेली पे भी देखेंगे तो कहीं पे कोई भी रिवर्सल फॉर्म नहीं हुआ है। तो ओवरऑल अभी भी निफ्टी है वो आपका क्या है, बायो डिप है, फिर भी इंट्राडे में जब आप ट्रेड करते हो तो उस टाइम में आपको स्मॉल टाइम फ्रेम का भी हेल्प लेना होता है, ठीक है। बाईस हजार सात सौ पचास काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। दोस्तों यहाँ पे बात करना चाहूंगी बैंक निफ्टी के बारे में, फिर आगे बात करेंगे sensex के बारे में। बैंक निफ्टी में आज छोटा छोटा मूव देखने को मिला, जहां पे आप क्विक ट्रेड करके एग्जिट हुए होंगे तो आपको प्रॉफिट हुआ होगा, ठीक है। यहाँ थोड़ा सा आपको दिखाना चाहूंगी, फर्स्ट ऑफ ऑल इसने क्या किया था, मॉर्निंग टाइम में ओपन हाई सेम किया था। यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों क्विक ट्रेड था, मैंने आपको अपडेट कर दिया था मार्केट ओपन होते ही। यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों टेलीग्राम चैनल पे, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देख सकते हैं होल डे Nivesh Academy ऑफिशियल नाम से क्या है, पब्लिक टेलीग्राम चैनल है। यहाँ पे होल डे आपको लाइव मार्केट का अपडेट देखने को मिलता है। इससे दोस्तों लाइव मार्केट में आपको हेल्प मिलता है, काफी कुछ सीखने को भी मिलता है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए बैंक निफ्टी का आपको दिखाना चाहूंगी टेन ट्वेंटी एट, यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ देखिए keep eye on bank Nifty 951 में, और दोस्तों यहाँ पे 916 में, 916 में एक मैसेज गया है, यहाँ आप देख सकते हैं keep eye on bank Nifty open high same है, ठीक है। और यहाँ पे क्विक ट्रेड मिला था एचडीएफसी बैंक का, ओपन हाई सेम था, आप देख सकते हैं गिरावट हुई है। तो ओपन हाई क्या होता है, इसके अकॉर्डिंग कैसे ट्रेड लेना है, गैप थ्री के अकॉर्डिंग आप इसके लिए भी चाहे तो फुल वीडियो देख सकते हैं दोस्तों, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे जैसे एचडीएफसी बैंक का ये थोड़ा सा एक सेकेंड यहाँ देखिएगा एचडीएफसी बैंक का चार्ट है, आप जा करके इसको चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे होल्ड अपडेट मिलता है, आप चाहे तो इसको ज्वाइन भी कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए तो क्विक ट्रेड हमने बात किया था यहाँ पे, बस एक सिंगल ये था आपका क्विक ट्रेड, ओके। इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद दोस्तों यहाँ पे इसने क्या किया, थर्टी मिनट टाइम फ्रेम पे अगेन एक सेलिंग पैटर्न फॉर्म किया। यहाँ पे देखिएगा बस छोटा छोटा था, ऐसा नहीं कि बहुत बड़ा मूव हुआ। यहाँ पे देखना आप, ये इवनिंग स्टार था, यहां से बस यहां तक आया, जो टारगेट था इसने दे दिया और बाद में फिर से डिस्टेंस का ब्रेकआउट दिखा दिया, ठीक है। तो काफी क्विक ट्रेड था, या तो ट्रेड बनाओ तो जल्दी निकलो या फिर ट्रेड बनाओ ही नहीं।
क्योंकि हमने क्लियर कहा कि आज कोई डायरेक्शनल मूव नहीं था, एकदम तेजी से नीचे आने का तेजी से ऊपर जाने का, ऐसा कुछ भी नहीं था। क्विक ट्रेड था, टेक्निकल जो कह रहा है बस उतना प्रॉफिट लीजिए और निकल जाइए, ठीक है। तो बस दोस्तों एक मॉर्निंग का क्विक ट्रेड था, सेकंड यहाँ पे था, ठीक है, और बाद में इसने रेजिस्टेंस ब्रेकआउट दिखाया। बात करना चाहूंगी बैंक निफ्टी नेक्स्ट डे किस तरीके का मूवमेंट दिखा सकता है, तो दोस्तों 49,000 काफी इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, ठीक है, क्या है, काफी इंपॉर्टेंट ये लेवल है। यदि बैंक निफ्टी क्या करे, ऊपर होने के बाद 49,000 के ऊपर सस्टेन करता है और साथ में एमएससीडी भी क्रॉस करता है, ये ऐसे नीचे से ऊपर, ठीक है, तो यहाँ पे मैक्सिमम चांस होगा कि ये ऊपर जा सकता है। तो यहाँ पे एक बाइंग अपॉर्चुनिटी आपको देखने को मिल सकता है, क्योंकि ओवरऑल जो मार्केट है ऑन डेली और वीकली टाइम फ्रेम अभी भी ये क्या है, बुलिश ट्रेंड में है, ठीक है। तो ये क्या है, बाय ऑन डिप में ही है। हाँ, इंट्राडे में हो सकता है कहीं पे थोड़ा सा कोई सेलिंग पैटर्न फॉर्म करता है थर्टी मिनट आवरली पे, तो वहां पे आप सेल साइड का भी ट्रेड बना सकते हैं, ओके। बट जब मार्केट ओपन होगा, ओपन होने के बाद आपको देखना है क्या 49,000 का लेवल जो है वो सस्टेन कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। सस्टेन करे यदि करता है तो एक बाइंग का वहां पे मौका मिलेगा, और सस्टेन नहीं करता, कोई सेलिंग पैटर्न फॉर्म करता है तो फिर आप सेल साइड में भी ट्रेड बना सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे बात करना चाहूंगी sensex के बारे में। sensex की क्या है, एक्सपायरी होगी फ्राइडे को, तो ये किस तरीके का मूव दिखाएगा यहाँ पे देखिए। इसके लिए 75,000, यहाँ देखिएगा 75,050 क्या है, 75,050 से 75,100, ये काफी इंपॉर्टेंट लेवल है। यदि फ्लैट ओपन होता और कंटिन्यू इसके ऊपर सस्टेन करता है तो अगेन यहाँ पे क्या होगा, एक रेजिस्टेंस ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। और रेजिस्टेंस ब्रेकआउट पे क्या होता है, बाय साइड का ट्रेड आप बना सकते हैं, ठीक है। यदि इसका हाई ब्रेक होता है तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, बाय साइड का ट्रेड बना सकते हैं, ठीक है। एसएल क्या होगा तो दोस्तों इस कैंडल का लो, ओके। और यदि ये हाई ब्रेक नहीं करता, यहीं पे कोई सेलिंग पैटर्न फॉर्म कर देता है, तो फिर आपको मार्केट ओपन होते ही सेल का भी मौका मिल सकता है, ओके। तो फिलहाल 75,050 से 75,100 sensex के लिए क्या है, काफी इंपॉर्टेंट लेवल है। दोस्तों यहाँ पे बात करना चाहूंगी इन्फोसिस के बारे में। इन्फोसिस का फोर टाइम फ्रेम का चार्ट, और यहाँ पे देख सकते हैं काफी दिनों से इसने क्या किया है, यहाँ पे कंसोलिडेशन दिखाया है, ओके। और ये अभी क्लोजिंग दिया है 1500 के ऊपर, ठीक है। तो अभी ये क्या है, बाय ऑन डिप में है, तो इन्फोसिस को आप लोग राड पे रख सकते हैं। ये मुझे लग रहा है कि यहाँ से ये 1520 से 1530 का हाई दिखा सकता है। अभी भी दोस्तों इसके अकॉर्डिंग जो टारगेट था वो इसने 100% नहीं दिया है, तो यहाँ पे ये दे सकता है, इसके चांसेस हैं, ठीक है। तो आप लोग इन्फोसिस को रडार पे रख सकते हैं। दोस्तों यहाँ जो भी हमने बताया है कोई भी टिप्स रिकमेंडेशन बिल्कुल भी नहीं है, मुझे जैसा लगा मैंने आपको बताया। आपको ट्रेड करना होगा तो खुद के लेंसेज के ट्रेड कीजिएगा। आशा करते हैं आज के वीडियो से काफी कुछ सीखने को मिला होगा, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।